Good morning students, myself Reena Singh. I am a assistant teacher of Dr. Devendra Pal Saraswati Vidya Mandir Inter College Bilari Moradabad. Today we shall study English Reader for class 6. हम क्लास 6 का English Reader के अंतर्गत चैप्टर नंबर 5 पढ़ेंगे, अ KIDNAPPED SANTA CLAUS। तो आज हम देखेंगे कि क्रिसमस का त्यौहार जो ईसाइयों का त्यौहार है वो आने वाला है, फेस्टिवल आने की तैयारी है। उसी समय पे क्रिसमस का जो उनके गॉड हैं SANTA CLAUS, उनका अपहरण हो जाता है, किडनैप हो जाता है। तो जो उनके सहायक होते हैं वो किस तरह से उनके वर्क को कंप्लीट करते हैं और क्या वो एक्टिविटी करते हैं आगे की उन्हें SANTA CLAUS को छुड़ाने में, और कौन उन्हें अपहरण करता है, इसके बारे में आज हम इस, इस स्टोरी के माध्यम से जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रीड दिस स्टोरी। तो हम स्टार्ट करते हैं story. SANTA CLAUS lives in the Laughing Valley where stand the big rambling castle in which his toys are manufactured. जो SANTA CLAUS थे वो एक लाफिंग वैली यानी खुशी की जो वैली मीन्स घाटी, उसमें रहते थे, जहाँ पर एक उनका क्या था, बहुत बड़ा महल था और जिसमें टॉयज़ यानी खिलौने मैन्युफैक्चर यानी उत्पाद यानी बनाए जाते थे, जिसमें खिलौने बनाए जाते थे। It is called the Laughing Valley. इसे लाफिंग वैली क्यों कहा जाता था? क्यों? Because everything there is happy, क्योंकि वहाँ पर सभी कुछ खुशी से था, आनंद था। The brook chuckles to itself, the wind whistles merrily in the trees, the sunbeam dance lightly over the soft grass and violets, and wild flowers look smiling up from their green nest. तो जो लाफिंग वैली थी वहाँ पर जो हवा चलती थी पेड़ों की, वो बहुत धीरे धीरे आराम से बहती थी। सनबीम सूर्य की किरणें का प्रकाश वो डांस करता था या नृत्य करता था, किसके ऊपर? सॉफ्ट ग्रास यानी जो मुलायम घास के ऊपर, और जो नीले जंगली फूल थे वो भी मुस्कुराते हुए दिखाई देते थे। फ्रॉम देयर ग्रीन नेस्ट, और जो अपने घोंसले थे, जो उनकी कलियां थी हरी, उनमें से खिलते हुए या मुस्कुराते हुए दिखाई देते थे। On side, on one side is the mighty forest of Vergi, at the other side stand the huge mountain that contains the caves of demons, and between them the valley lies smiling and peaceful. उसके एक तरफ जो था वो एक बड़ा बर्जी का जंगल था घना, एट द अदर साइड और दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा माउंटेन यानी पहाड़ था और उसमें केव्स ऑफ डेमंस यानी राक्षसों की गुफा थी। And between them the valley lies smiling and peaceful, और उसके बीच में जो घाटी थी वो शांतिपूर्ण तरीके से मुस्कुरा रही थी। यानी जो SANTA CLAUS का महल था उसके एक तरफ घना जंगल था वर्जी का और दूसरी तरफ राक्षसों की गुफा थी बड़े पहाड़ों पर, और बीच में SANTA CLAUS का महल था।
One would think that our good old Santa Claus would have no enemies on all the earth. किसी भी जगह पर, यानी वन वुड थिंक, कोई भी सोच सकता था कि हमारे जो अच्छे SANTA CLAUS हैं उनका कोई भी शत्रु नहीं है पृथ्वी पर। But the demon who live in the mountain caves, लेकिन जो राक्षस रहते थे पर्वत की गुफा में, grew to hate Santa Claus very much, वो SANTA CLAUS से बहुत नफरत करते थे। And all for the simple reason that, और उनकी नफरत का जो प्रमुख कारण था, मेन रीजन था, वो था he made child sorry children happy, कि वो बच्चों को खुश रखना चाहते थे। The caves of demons are five in number, जो डेमन्स की गुफा थी वो पांच थी। A broad pathway leads up to first cave which are finally arched cavern at the foot of the mountain. The entrance were beautifully carved and decorated. जो पहली गुफा थी वो एक बहुत ब्रॉड मीन्स पेथवे, ब्रॉड पेथवे चौड़े रास्ते से होकर जाती थी और सबसे नीचे फुट ऑफ द माउंटेन यानी माउंटेन जो पर्वत था बहा बड़ा उसके सबसे नीचे की तरफ थी। द एंट्रेंस वियर और उसके जो प्रवेश करते थे तो वहाँ पर एक सुंदर ढका हुआ या बहुत ही शोभायमान वहाँ पर स्थान था। In it resides the demon of selfishness, जो इसमें डेमन था, राक्षस था, वो किसका था? स्वार्थ या महत्वाकांक्षा का राक्षस था, स्वार्थ का। Back this is another cavern inhabited by the demon of envy, और जो उसके पीछे जो गुफा थी यानी सबसे पहले नीचे की साइड में सेल्फनेस स्वार्थ के राक्षस की गुफा थी और जो उसके नीचे थी वो ईर्ष्या, एनवी मीन्स ईर्ष्या या डहा के राक्षस की गुफा थी। The cave of demon hatred is next in order, और तीसरे नंबर पर जो घृणा का राक्षस था उसकी गुफा थी। Through this passage, this one passage to the home of the demon, और इसी के रास्ते में आगे घर था दूसरे राक्षस का, मेलाइस का, यानी जो द्वेष का राक्षस था उसका। Malice situated in a dark and fearful cave in the very heart of the mountain. और जो मेलाइस यानी द्वेष की गुफा थी वह बहुत ही अंधेरे में और डरावनी गुफा थी और वो बिल्कुल माउंटेन यानी पर्वत के बिल्कुल बीच में स्थित थी। However from each one of the four caves mention the There is a small tunnel leading to the fifth cave. A cozy little room occupied the demon of repentance, who is said to be a pleasant sort of fellow who gladly opens for one a little door admitting you into fresh air and sunshine again. और जो नेक्स्ट यानी अगली गुफा थी वो इन गुफाओं के सबसे यानी चार गुफाओं के या चार राक्षसों की गुफाओं के बाद में थी। और वो गुफा थी एक छोटा सा रूम था किसका, रिपेंटेंस यानी पछतावे के राक्षस का। वो इस सेट जो कि एक शांत के तरीके से अपनी खुली हुई दरवाजे के साथ बैठा था। वो ताज़ी हवा और सनशाइन यानी उसके दरवाजे के आगे सूर्य भी चमक रहा था। Well, these demons of the caves, thinking they had greater cause of dislike old Santa Claus, held a meeting one day and discussed the matter. ये जो सभी गुफाएँ थीं या राक्षसों की गुफाएँ थीं, इसमें जो रहते थे राक्षस वो बहुत ही ग्रेट केस ऑफ डिसलाइक यानी बहुत नफरत करते थे, उन्हें पसंद नहीं कर सकते थे किसे, SANTA CLAUS को। और उसके लिए उन्होंने इस घृणा के करते हुए एक दिन one day discuss the matter, इस मैटर पर एक मीटिंग बुलाई या सभा बुलाई। I am really getting lonesome, said the demon of selfishness. मैं बहुत ही अकेला हूँ, said the demon of selfishness, selfishness यानी स्वार्थ के राक्षस ने कहा। For Santa Claus distributed so many pretty Christmas gift to all the children that they become happy and generous and keep away from my cave. उसने कहा SANTA CLAUS जो क्रिसमस पर त्यौहार पर, क्रिसमस के त्यौहार पर बहुत सुंदर गिफ्ट बांटते हैं, उपहार देते हैं बच्चों के लिए, वे उन्हें क्या बनाते हैं, बच्चों को खुश और दयालु बनाते हैं। Keep away from my cave, और वो मेरी जो गुफा है या मुझसे दूर ले जाते हैं। I am having the same trouble, rejoined the demon of envy. और उसके बीच में ही जो द्वेष ईर्ष्या का राक्षस था उसने ज्वाइन किया, यानी वह बोल पड़ा। The little ones seem quite content with Santa Claus and there are few, few indeed that I can make to become envious. वह कहता है जो ये SANTA CLAUS हैं जो सामग्री देते हैं बच्चों को, वह बहुत थोड़ी है लेकिन बच्चों को क्या बनाती है, ईर्ष्या से दूर ले जा सकती है, यानी ईर्ष्या वो एक दूसरे से नहीं करते हैं। And that makes it bad for me, और ये मेरे लिए बहुत बुरा है। Declare the demon of hatred, और जो घृणा का राक्षस था उसने कहा। For if no children pass through the caves of selfishness envy none can get on to my cavern.
जो ये राक्षस थे तीनों, इन्होंने कहा कि ये जो स्वार्थ का, ईर्ष्या का राक्षस था, इन्होंने कहा ये SANTA CLAUS जो उपहार बांटते हैं ये हमें बच्चों बच्चों को हमसे दूर ले जाते हैं। और to mine added the demon of malice, और जो द्वेष का राक्षस था उसने कहा मुझे भी। For my part said the demon of repentance, जो पछतावे का राक्षस था उसने बाद में कहा और मेरा भाग। It is easily seen that if children do not visit your caves, यदि बच्चे तुम्हारी गुफाओं में नहीं जाएँगे या तुम्हारे पास नहीं जाएँगे तो वो मेरे पास भी नहीं आ सकते। They have no need to visit mine, उन्हें मेरे पास आने की आवश्यकता नहीं है। सो that, इसलिए I am quite as neglect as you are, और इसलिए मैं तुम्हारी तरह अपने आप को भी नकार देता हूँ या अपने आप को भी मैं नहीं समझता। And all because of this person they call SANTA CLAUS, exclaimed the demon of envy. ईर्ष्या के राक्षस ने कहा कोई भी पर्सन या कोई भी हम में से एक SANTA CLAUS के पास जा सकता है। He is simply ruining our business and something must be done at once, कि वह साधारणतः जो हमारा कार्य है उसे व्यर्थ कर सकते हैं। Something must be done at once, हमें एक बार कोशिश करनी चाहिए। To this they readily agreed, इससे सभी सहमत हो गए। But what to do was another and more difficult matter to settle. They knew that the SANTA CLAUS work all through the year at this castle in the Laughing Valley preparing the gift he was to distribute on Christmas Eve. And at first they resolved to try to tempt him into their caves, they, that they might lead him on the travel pitfalls that ended in destruction. तो ये जो चारों राक्षस थे ये कह रहे थे कि उनके पास में another more difficult matter to settle, यानी इसे करना बहुत कठिन है। SANTA CLAUS को उपहार ना देने के लिए मनाना बहुत कठिन है। वे जानते थे कि SANTA CLAUS पूरा साल अपने महल में, यानी लाफिंग वैली जो उनकी हँसी की घाटी थी, उसमें खिलौने तैयार करते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑन क्रिसमस, क्रिसमस के त्यौहार पर बांटने के लिए। दे पहले से उन्हें हमें उनकी गुफा में जाकर लालच देना चाहिए। They might lead him to terrible pitfall, तब हमारा काम बहुत आसान हो जाएगा और हम उनके जो उपहार है या उनके जो देने के कार्य है उसे आसानी से समाप्त कर देंगे। So the very next day, While Santa Claus was busy at work surrounded by his little band of assistants, the demon of selfishness came to him and said, अगले दिन इसलिए the very next day यानी अगले दिन जब SANTA CLAUS बिजी थे यानी व्यस्त थे अपने कार्य में, by his little band of assistant अपने जो उनके सहयोगी कार्यकर्ता थे, काम करते थे उनके साथ, तब डेमन ऑफ सेल्फिशनेस स्वार्थ का राक्षस उनके पास आया और कहा, these toys are wonderfully bright and pretty, जो ये आपके खिलौने हैं बहुत ही सुंदर हैं, आकर्षक हैं और आरामदायक हैं। Why do you not keep them yourself, आप इन्हें अपने लिए क्यों नहीं रख लेते। It is pretty to give them to those noisy boys and fretful girls who break and destroy them so quickly. और ये इतने सुंदर हैं, इतने अच्छे हैं कि यदि आप इन्हें जो शरारती बच्चे हैं या बिल्कुल बुरी तरह की लड़कियां हैं आप उन्हें दोगे तो वो इन्हें क्या कर देंगे, तोड़ देंगे या डिस्ट्रॉय मीन्स नष्ट कर देंगे, देम सो क्विकली जल्दी ही। Nonsense, cried the old grey beard, his bright eyes twinkling merrily as he turned towards the tempting demon. जो दाढ़ी वाले जो बूढ़े जो SANTA CLAUS थे वो उस पर डेमन पर टेम्पटिंग यानी जो प्रलोभन दे रहा था, स्वार्थ का राक्षस, उस पर चिल्लाए। The boys and girls are never so noisy and fretful after receiving my presents, and if I can them happy for one day in the year, I am quite content. उन्होंने उस पर चिल्लाकर कहा, जो SANTA CLAUS थे उनकी आंखें बहुत तेज़ चमकी और उन्होंने कहा, the boys and girl, boy यानी लड़के और लड़कियां कभी भी आवाज़ करने वाले या शरारती नहीं हो सकते। वो शोर करते हैं जब मैं उन्हें उपहार देता हूँ या मुझसे उपहार प्राप्त करके रिसीव करके वो शोर करते हैं। If I can make them happy for one day, मैं यदि मैं केवल एक दिन उन्हें खुश कर सकता हूँ इन द ईयर, सा मतलब पूरे साल में, I am quite content, और जो मैं उन्हें सुंदर सी सामग्री देता हूँ उससे मैं केवल वर्ष में यानी साल में एक बार ही उन्हें खुश कर सकता हूँ। और वो मेरे ही उपहार लेकर बहुत शोर मचाते हैं या उत्तेजित होते हैं। It was well known that no harm can come to SANTA CLAUS while he, he is in the Laughing Valley. ये it was well यानी इच्छा हुआ। नॉन that सब जानते हैं, नो हार्म कोई भी नुकसान, can come to Santa Claus, Santa Claus को नुकसान नहीं पहुंचा सकता कोई भी। वाइल यानी जब तक वह अपनी लाफिंग वैली यानी हंसी की घाटी में या प्रसन्नता की घाटी में हैं। बट ऑन क्रिसमस एव, लेकिन क्रिसमस के त्यौहार पर he drive his reindeer, reindeer होता है एक हिरन होता है बारहसिंगा जो उनका वाहन है। Out in the big world और संसार के बहुत बड़े संसार में वो जाते हैं। So the demons laid the plans and waited the arrival of Christmas Eve. इसलिए राक्षसों ने योजना बनाई और वो क्रिसमस के त्यौहार आने की प्रतीक्षा करने लगे। The moon shone big and white in the sky and the snow lay crisp and sparkling on the ground as Santa Claus cracked his whip and sped away out of the valley into the great world beyond. The moon यानी रात में जो चंद्रमा था वो बहुत बड़ा और सफ़ेद आकाश में चमक रहा था। स्नो ले क्रिस्प यानी बर्फ़ भी गिर रही थी। स्पार्कलिंग ऑन द ग्राउंड और जो तारे थे वो भी चमक रहे थे। SANTA CLAUS cracked his whip, जो SANTA CLAUS ने अपना कोड़ा उठाया और स्पेड अवे और तेज़ी से वह वैली के यानी घाटी के बाहर निकले into the world great world beyond जो बहुत बड़ा संसार है उसके उसमें जाने के लिए। The roomy sleigh was packed full with huge sacks of toys as he reindeer dashed onward. Our jolly old Santa laughed and whistles and sang for every joy. वो कमरे में से यानी जो उन्होंने उस पर रेनडियर पर एक कमरा सा बना रखा था उसमें उन्होंने पैक कर रखे थे बड़े पैकेट में उपहार और खिलौने, और उन, वो रेनडियर यानी जो हिरन था बारहसिंगा था उस पर चढ़ गए और उन्होंने SANTA CLAUS ने गाना गाना और हंसना शुरू कर दिया। वो सीटी बजाते हुए आनंद के साथ गाना गाते हुए चलने लगे। For in all his merry life this was the one day in the year when he was happiest. The day is lovingly bestowed the treasures of his workshop upon the little children. For in all his merry life यानी ये उनकी पूरी ज़िंदगी में साल में एक बार आता है। When he was happiest जब वो बहुत खुश होते थे। The day he lovingly ये ये जो दिन होता है क्रिसमस का ये बहुत प्रिय होता है छोटे बच्चों को।
Suddenly a strange thing happened अचानक एक बड़ी घटना घटी। A rope shot through the moonlight और जो रस्सी थी वो उनके जो सूर्य चंद्रमा का प्रकाश था उसमें तेज़ी से आई। Big noose that was the end of it settled over the arms and body of Santa Claus and drew tight और उस रस्सी ने उन्हें SANTA CLAUS को और उनके हाथों को और उनके पूरे शरीर को ही बाँध लिया। Before he could resist or even cry out इससे पहले कि वो चिल्लाते he was jerked from the sea of the sledge and tumbled head foremost into a snow bank. While the reindeer rushed onward with the load of toys, carried it quickly out of sight and sound. इतने में वो समझ पाते कि वो एकदम बर्फ़ में और जा गिरे, उनका सिर में अचानक कुछ लगा, स्नो बैंक यानी बर्फ़ के ढेर में लगा। जबकि जो हिरन था उनका वो बहुत जो खिलौने थे उनके पास, उन्हें तेज़ी से चलता हुआ आगे बढ़ता रहा। जिस तरह आपको ये चित्र में दिखाई दे रहा है, SANTA CLAUS को पांच जो थे डेमन, उन्होंने मतलब किडनैप, अपहरण कर लिया था। Such a surprising experience confused old Santa Claus for a moment old, and when he had collected his sense, he found that he wicked demons had pulled him, and then they carried the kidnapped Santa Claus away to their mountain, where they thrust a prisoner into a secret cave and chained him to the rocky so that he could not escape. उन्हें सरप्राइज यानी आश्चर्य का अनुभव हुआ और SANTA CLAUS कंफ्यूज हो गए इस मोमेंट से यानी इस कार्य से। और जब उन्होंने अपना सेंस लगाया यानी सोचा तो उन्होंने पाया कि जो क्रूर विक्ट यानी जो क्रूर थे राक्षस, उन्होंने उस उन्हें पकड़ लिया है। एंड they carried, और वो उन्हें किडनैप अपहरण करके SANTA CLAUS को अपने माउंटेन यानी पर्वत की गुफाओं में ले जा रहे थे। Where they trussed the prisoner, उन्होंने उसे एक कैदी बना लिया था और अपनी गुफा में छुपा दिया था। Chained him to the rocky, और उन्हें उससे जो पर्वत में चैन लगी हुई थी उससे बाँध दिया था। So that he could not escape, जिससे वो भाग ना सकें, एस्केप मतलब छुड़ा ना सकें। हा हा लाफ द डेमंस, डेमंस हंस पड़े। Rubbing their hands together with cruel glee, और जो हंस रहे थे वो अपने हाथों को तेज़ी से एक दूसरे के साथ मारकर बहुत ही क्रूर हंसी हंस रहे थे। What will the children do now, अब बच्चे क्या करेंगे? How they will cry, वे कैसे चिल्लाएंगे? And scold and storm when they Find there are no toys in their stockings and no gifts, no their Christmas trees, and what a lot of punishment they will receive from their parents, and how they will flock to our caves of selfishness and envy and malice. We have done a mighty clever thing, we demon of caves. तो जो उन्होंने किडनैप कर लिया डेमनों ने, तो उन्होंने सोचा कि जो बच्चे हैं अब वो कैसे चिल्लाएंगे जब उनके क्या नहीं मिलेंगे, देयर आर नो टॉयज, उनके खिलौने उन्हें स्टॉक थिंग्स यानी जो उन्होंने सामान इकट्ठा कर रखा है उसमें नहीं मिलेंगे। नो गिफ्ट, कोई उपहार उन्हें नहीं मिलेगा क्रिसमस ट्री यानी क्रिसमस के पेड़ पर। और what a lot of punishment, और वह जब उन्हें कोई उपहार प्राप्त नहीं होगा तो वो अपने माता-पिता से लड़ेंगे। How they will flock of our caves, और फिर वो हमारे जो झुंड के साथ हमारी गुफाओं की तरफ आएंगे, जो किसकी गुफा है, स्वार्थ की, ईर्ष्या और द्वेष की गुफा है। We have done a mighty clever thing, हमने एक बहुत ही चतुराई भरा कार्य किया है। वी डेमन ऑफ केव्स, हम गुफाओं के राक्षस हैं। No it is so chanced that on this Christmas Eve the good Santa Claus had taken with him in his sleigh Neuter the Royal Peter and Nook Kilter and Pixie and a small fairy named Whisk, his four favourite assistant. उन्होंने कहा इसका कोई अवसर नहीं है क्रिसमस के त्यौहार पर। जो गुड SANTA CLAUS थे उन्होंने कहा जो मेरे साथ जो मेरे कर्मचारी हैं Neuter, Royal, Peter, Nook, Kilter, Pixie और स्मॉल फेरी जिसका नाम क्या है विस्क है, वो मेरे सबसे अधिक चहेते कर्मचारी हैं। When their master was so suddenly dragged from their sledge they were all snugly tucked underneath the seat where the sharp wind could not reach them. जब उन्होंने देखा जो उनके असिस्टेंट थे चारों, वो भी उसी रेनडियर यानी जो हिरन वाली गाड़ी थी, बारहसिंगा वाली गाड़ी थी, उसमें नीचे बैठे थे बक्से में। उन्होंने देखा ऊपर उठ के कि हमारे जो SANTA CLAUS हैं वो वहाँ पर नहीं हैं। They tiny mortals knew nothing of the capture of Santa Claus until some time after he had disappeared. जब उन्हें हल्का महसूस हुआ कि हमारे SANTA CLAUS इस पर नहीं हैं, तो वो कुछ समय के लिए उन्हें क्या हुई, निराशा हुई SANTA CLAUS को ना पाकर। But finally they missed his cheery voice and silence warned them that something was wrong. लेकिन उन्होंने प्रयास किया, उन्होंने समझ लिया कि हमने अपने SANTA CLAUS को खो दिया है, तो उन्होंने एक आवाज़ लगाई और चेतावनी दी कि हमारा, लेकिन कोई भी उधर से आवाज़ नहीं आई, सब शांत रहा और वो गलत ठहरे। Little Whisk stuck out his head from underneath the seat. जो छोटा विस्क था उसने सीट से जो बैठा हुआ था रात उनके हैंड रेन डियर की सवारी पर, उसने मुँह उठाया, बाहर निकाला और कहा, फाउंड SANTA CLAUS gone, चलो SANTA CLAUS को ढूंढते हैं। And no one direct to flight of the reindeer, और उन्होंने जो हिरन वाली गाड़ी थी उससे कहा चलो उन्हें ढूँढने के लिए। वो he called out the deer obediently slackened speed and come to a halt. जब उन्होंने आवाज़ दी तो जो डियर था वो अचानक धीरे धीरे अपनी स्पीड कम की और एक जगह रुक गया। Peter, Nutter and Kilter all jumped upon the seat. जो उनके सहायक थे वो अपनी सीट से उठे। एंड लुक्ड बैक, और उन्होंने पीछे देखा। Tracked made by the sleigh, but SANTA CLAUS had been left miles and miles behind. उन्होंने पीछे तक देखा कि जो SANTA CLAUS थे वह बहुत दूर दूर तक कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे। What shall we do, अब हम क्या करें? आस्क्ड विस्क एंग्ज़ियसली। जो विस्क था उन्होंने उत्सुकता से पूछा। All the mirth and mischiefs vanished from his wee face by his great calamity. जो सभी कुछ थे, सभी जो उनके सहायक थे, वो सब उसके चेहरे को उत्सुकता से यानी बड़ी गंभीरता से उसके चेहरे को देख रहे थे। We must go back at once and find our master, said Nutter and Royal. Nutter और रॉयल ने कहा कि चलो हमें वापस चलते हैं और अपने जो स्वामी हैं SANTA CLAUS उन्हें ढूंढते हैं। No no exclaimed the Peter and Nock. Peter और नोक ने कहा कि नहीं, हमें नहीं ढूंढना है। Who cross the carriage though he was, वो बहुत दूर छूट गए हैं पीछे। Might always be depended upon an emergency. ये बहुत आपातकाल है या बहुत ही आपत्तिजनक या बहुत असमंजस्य वाला समय है। If we daily go back, यदि हम वापस जाएँगे, there will not time to get toys to the children before morning, तो हम सुबह से पहले बच्चों को उनके खिलौने नहीं दे पाएँगे। And what would grieve SANTA CLAUS more than anything else, और जो SANTA CLAUS हैं हम उनकी तरह उनका कोई कार्य नहीं कर पाएँगे तो उन्हें बहुत दुख होगा। It is certain that some wicked creatures have captured him, added the Kilter thoughtful.
जो केल्टर था उसने सोच कर कहा कि अचानक से किसी ने जो क्रूर प्राणी है, क्रीचर है, जो बहुत ही दुष्ट है, उसने उन्हें पकड़ लिया है। Their object must be make the children unhappy. वह बच्चों को दुखी बनाना चाहता है। So our first duty is to get the toys distributed as carefully as if Santa Claus were himself present. इसलिए हमारा पहला कर्तव्य है कि हमें जो खिलौने हैं वो बच्चों को सावधानी पूर्वक बांटने चाहिए, जैसे कि SANTA CLAUS वहाँ पर उपस्थित हों। आफ्टरवर्ड्स वी कैन सर्च, उसके बाद हम अपने मास्टर को यानी अपने स्वामी को ढूंढेंगे and easily secure his freedom, और उन्हें आसानी से आज़ाद करा लेंगे। This seemed such good and sensible advice that the others once resolved to adopt it. ऐसा सुनकर सभी ने आसानी पूर्वक उसकी जो एडवाइस थी, सलाह थी, वो स्वीकार कर ली और उस पर कार्य किया। So Peter the Knock called it the to the reindeer and faithful animal. तो जो उनका पीटर था उसने और नुक ने उनके जो फेथफुल एनिमल यानी वफादार जानवर था रेंडियर बारहसिंगा, उससे पुकारा। Again sprang forward dashed over hill, hill and valley, और वो जो घाटी और पहाड़ियाँ थीं उनको पार करते हुए वहाँ पहुँचे। थ्रू फॉरेस्ट एंड प्लेन, वो जंगलों को और मैदानों को पार करते हुए until they came to the houses wherein children lay sleeping, और वहाँ पर आ गए जहाँ पर बच्चे सो रहे थे। एंड ड्रीमिंग और टू द प्रीटी गिफ्ट, और जो उनके सपने में जो सुंदर उपहार थे उनको सपने में देख रहे थे। They could find on Christmas morning, जो उन्हें क्रिसमस की सुबह को मिलने थे या प्राप्त करने थे। Having put the deer in the stable, the little folk began to wonder how they might rescue their master, and they realized they must discover first of all what had happened to him and where he was. जो डियर था उसे उन्होंने स्टेबल यानी जो वहाँ पर जहाँ रहता था वहाँ पर छोड़ दिया, और उसके बाद वह एक little folk began to wonder यानी जो एक छोटी सी सेना उन्होंने बनाई रेस्क्यू देयर मास्टर, अपने मास्टर स्वामी को छुड़ाने के लिए। एंड दे रियलाइज, उन्होंने महसूस किया कि वह उन्हें अपने स्वामी को सबसे पहले खोजना चाहिए।
What they happen to him, कि उनके साथ क्या हुआ, वेयर he was और वे कहाँ थे। So Whisk the fairy transported himself to the bower of the fairy queen. उन्होंने इसलिए विस्क ने जो फेरी थी, परियां थी, उन्हें अपने पास बुलाया और परियों की रानी से कहा। There is did not take him long find out all about the naughty demons and how they had kidnapped the good Santa Claus to prevent his making children unhappy. कि जो यहाँ पर जो राक्षसों की गुफा है उसके पास से जो शैतान राक्षस हैं उन्होंने किस तरह से SANTA CLAUS को किडनैप कर लिया, उनका अपहरण कर लिया बच्चों को दुखी बनाने के लिए। In the meanwhile the good Santa Claus convinced the demon of repentance that he had done a grave error of kidnapping him. Meanwhile जब कभी the good Santa Claus convince the demon, जो रेपेटेंस यानी पछतावे का राक्षस था, उसने कहा कि he had done grave error, ये इनकी बहुत बड़ी गलती है जो आपने को उन्होंने किडनैप किया। ही स्टार्टेड फीलिंग बैड, उसे बहुत बुरा महसूस हुआ फॉर SANTA CLAUS और चिल्ड्रन के लिए। सो ही फ्रीड SANTA CLAUS, और इसलिए उसने उन्हें आज़ाद कर दिया। Marching over the snow toward the mountain was vast army. जो वहाँ पर जो बर्फ़ की पहाड़ियाँ थी उसके दौरान वहाँ एक बहुत बड़ी, वास्ट मीन्स बहुत बड़ी आर्मी सेना आ गई। Made up the most curious creature imaginable, जो, जो काल्पनिक प्राणी थे दुष्ट उनके पास। This wonderful army was lead by Wisp, Peter, Neuter and Kilter, who had assembled it to rescue Santa Claus from captivity. और जो बहुत बड़ी सेना थी, शानदार सेना थी, उसकी जो इच्छा थी जिसमें पीटर, न्यूटर, किल्टर थे, उन्होंने SANTA CLAUS को आज़ाद कराने की उनमें बहुत बड़ी कैप्टिविटी यानी क्षमता थी। And to punish the demons, और उन्होंने राक्षसों को दंड दिया। Who had dare to take him away from his beloved children, जो उनकी, जो उन्होंने हिम्मत की थी उनके प्यारे बच्चों को पहुँच, नुकसान पहुँचाने की या उन्हें ईर्ष्या द्वेष सिखाने की। But lo coming to meet his loyal friends appeared the imposing form of Santa Claus, his white beard floating in the breeze, his bright every eyes sparkling, sparkling with pleasure at this proof of the love and veneration he had inspired in the hearts of the most powerful creatures on existence.
लेकिन जब उन्होंने meet his loyal friends appeared और अपने जो मित्र थे, जो शुभचिंतक थे, उन्होंने SANTA CLAUS को आते देखा, his white beard floating, जो उनकी सफ़ेद दाढ़ी थी वो हवा में उड़ रही थी। His bright eyes, उनकी चमकीली आँखें, जो बड़ी आँखें थी वो चमक रही थी। विद the pleasure, आनंद के साथ, प्रूफ ऑफ द लव, प्रेम के आनंद के साथ। वेनरेशन ही हैड इंस्पायर्ड, वह उनसे बहुत दिल से ही, इन द हार्ट, और हृदय से ही बहुत प्रभावित हुए। मोस्ट पावरफुल क्रीचर्स, यानी जो बहुत ही शक्तिशाली प्राणी थे जिन्होंने उन्हें आज़ाद कराया था। And while they clustered around him, और उन्होंने जब चारों तरफ देखा, and danced with glee safe return, glee at his safe return, कि वो डांस करने लगे, नृत्य करने लगे कि वो वापस सुरक्षित आ गए। He gave them earnest thanks for their support, और उन्होंने उन्हें धन्यवाद दिया अपनी सपोर्ट करने के लिए या साथ देने के लिए। But Whisk and Nutter and Peter and Kilter he embraced affectionately, लेकिन जो विस्क, न्यूटर और पीटर एंड किल्टर थे वो उनसे ज़्यादा प्रभावित, बहुत प्रभावित हुए। We really did very well, वे बहुत, वास्तव में बहुत ही अच्छे थे। क्राइड द फेरी, परियाँ चिल्लाई, इन अ प्लीज्ड वॉइस, अपनी आनंद भरी आवाज़ में। For I found little unhappiness among the children this morning, और उन्होंने पाया कि इस सुबह जो बच्चे थे वो बहुत खुश थे। Still you must not get captured again my dear master, for we might not to be so fortunate another time in carrying out of our your ideas. जब तक कैप्चर्स माने छुड़ाना होता है, जब तक हमने आपको छुड़ाने से पहले माय डियर मास्टर, मेरे स्वामी, पहले मैंने जो आपने जो कार्य निश्चित किया था, carrying out of your ideas, जो आपके विचार थे या जो आपके जो उपहार थे उन्हें ले जाने का, वो हमने पूरा किया। As for the wicked demons of the cave, they were filled with anger and chagrin when they found their clever captures of Santa Claus had come to naught. जब जैसे ही उन्होंने विक डेमन से गुफाओं के जो राक्षस थे उन्होंने देखा कि they were filled with anger, कि वो बहुत ही क्रोधित हो रहे हैं। They found, उन्होंने देखा कि जो उनके SANTA CLAUS थे जिन्होंने किडनैप किया था उन्हें छुड़ा लिया गया है। वास्तव में, इंडीड वास्तव में, no one on that Christmas day appeared to be at all selfish or envious or hateful. वास्तव में जो क्रिसमस का त्यौहार है उस दिन जो स्वार्थ, ईर्ष्या, द्वेष होती है उसे छोड़ दिया जाता है। एंड रियलाइजिंग और महसूस किया जाता है that while the children saint had so many powerful friends, जो संता हैं, SANTA CLAUS हैं या संत हैं, वो बच्चों के बहुत ही अच्छे मित्र हैं। It was folly to oppose him. The demons never again attempt interfere with his journeys on Christmas Eve. इसके बाद कभी भी उन राक्षसों ने जो क्रिसमस का त्यौहार है उसकी यात्रा में कोई भी इंटरफेयर यानी कोई दखल नहीं दिया दोबारा से। सो, बच्चों, हमने आज ये स्टोरी पढ़ी, इससे हमें अच्छे से समझ में आया कि SANTA CLAUS को किसने किडनैप किया। एक किडनैप करने वाले राक्षस जो हमें इससे शिक्षा मिलती है वो हमारे मन के ही ईर्ष्या द्वेष वाले भाव होते हैं जो हमें दुखी करते हैं। तो ये चैप्टर हमें बहुत अच्छे से ये समझाना चाहता है कि हमें ईर्ष्या द्वेष छोड़कर अपने सहपाठियों से, अपने पड़ोसियों से मिलकर रहना चाहिए। तो इस चैप्टर के साथ आपको क्रिसमस के त्यौहार की भी बधाई, और ये त्यौहार केवल आपको यही संदेश देता है कि आप मिलकर रहो। तो इस चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर है वो आपको PDF के माध्यम से मिल जाएंगे।